मकर्सकरान्थी का जो दिवस्त है वो कोई साधर्ण नहीं है आप लोग दान करते हो मकर्सकरान्थी में कित्ती चीजे दान करते हो तो स्वागन मात्दाओं को देते हो तेरा चौधा किते है चौधा कौन से कुराण में लिखा है कि चौधा चीज देना चीज़ अरे बोलते जाओ जरेल्जेल बड़ी मुश्किल से पकड़ाई में आते हो तुम शिवरी नारायन वायलो जो जो उधा चीजे दान देना है किस पुराण में लिखा है कोई तुम से पूस्ट सकता है तो महाराज आप आप आसकते अगनी पुराण में बढ़नानाता है कौन से पुराण में लिखा है अगनी पुराण में लिखा देवरीशी नारत भगवान विष्णू के पास जाकर पूछते हैं नारायन करपा करिये भगवान विष्णू ने पूछा क्या वाते बोलिये देवरीशी नारत क्या चाता चाहते क्या हो वो बताओ महाराज हमें इतना सा बता दो शिवजी के यहां जाते हैं तो पहले उनके द्वारपाल से पूछना पड़ता है अंदर जाने के लिए ब्रह्मा जी के यहां जाते हैं तो ब्रह्मा जी के द्वारपाल से पूछना पड़ता है कि हम जितनी भी जगा जाते हैं तो कोई ना कोई द्वारपल से में पूछना पड़ता है अंदर जाने के भगवान देवरिशी नारत कर रहे हैं नारेंड से कुछ एसी कृपा कर दो कि हमें किसी से आग्या नहींना ही नहीं भगवान विश्णू को उनकी बात को बस थोड़ा सा सुने और अंदर चले गए नारत जी को लगा हमारा तो कोई जबा भी नहीं थी नारत जीवाईं पर ठेक गए खड़े नाम जाब करते हैं विश्णू बापिस आये और देवरिशी नारत से कहाए काम करो जब सूरी मतर में प्रवेश करते हुए उत्तराएण की और जावे उस घडी उस पल में देवरिशी नारत तुम चउधा वार भगवान के नाम का शिव नाम का दान दे दे जीए भगवान नारेण के नाम का अब देखो यहां पर यह नहीं लिखा कि प्लास्टिक का डबा दो तो समझ लेना जीजिए ओए अच्छे से कि लोगों ने तो कि दान को कितना भरिष्ट कर दिया तो अगने पुराण में यह नहीं लिखा कि तुम प्लास्टिक ती चाई की चन्नी दो प्लास्टिक का डगवा दो यहां पर यह नहीं लिखा है कि मकर सक्रांती के दिन जब सूरी उत्राइन भाव में प्रविश करें मकर में जावे उस समय पर देवरिशी नारत तुमारे मुख से अगर चौता बार भगवान के नाम का दान चौता जीवों को दे आओगे तो किसी भी देवता के पास जाओगे तुम्हें पर्मीशन की जिर्वत नहीं पड़ेगे तुम डारेक्ट प्रवेश करना हो तो तो उसके लिए कहां यह मकर सक्रांती पर दान दो तो किस चीज का दान देना प्लाश्टिक का डबगा नहीं बाल्टी नहीं चन्नी नहीं ऑफिर किस चीज का नात कर तो कहां अगर देवर्शी नारत आप दान दे रहे हो तो चवद्हान, नाम का दान मिजए चवधा जीवों, को नाम का दान दे दो बगवन ये करम है ये पूजन का करम है तिल्ली के लड़ु का क्रम है है लड़ू अनलो तिल्ली का इसका क्रम है पर अगर इसकंध पुरान उठा तो सब कर हिंदु धर्म में बुड़के लगटू तिल्दी के साथ मिलाते हैं क्यों उसका कानन कि शंकर और नारायन यह दोनों एत ही दिन एत ही पल गंगा का इस्टनान करने के लिए एक भगवान शुष लेकिए कि इतना कितना हमारे हिंदु धर्म में एक तिथी का एक बार का एक महत इसको समझें मातालक्षमी भगवान नारेन और भगवान शुष को इस नान के लिए गुप्त रूप से ज्ञाक दिये तो भगवान विश्णु ने तिर्ची दृष्टी में मातालक्षमी को देखा नारेन शुष्टी में मातालक्षमी को देखकर भगवान विश्णु शिव जीप देखे तो संकर भगवान में नारेन हमने देख लिया माराणी लच्षमी जहां करेगी हमने बर दे दिया कि लच्षमी का एक नाम गुप्त लच्षमी रहेगा कि छुपी रहेगे और आज मकर सक्रांती के दिन नारायन और शिव का दर्शन इस लच्षमी ने करा है पर जो गुप्त लच्षमी का दान दे देगा उसके घर में कभी कोई बड़ी बिमारी प्रविश नहीं करेगा कैंसर जैसा रोग फिटनी और लीवर का रोग नहीं हो सकता आज भी नियम है कि मकर सक्रांती के दिन एक लट्टू बनाया जाता है गुड़ और तिल्ली का करते हैं मकर सक्रांती है जिस समय पर कल सूरी उत्राइन आजाए और पहले दिन उत्रायन के दिन ही जब संध्या का समय होता है शाम का समय होता है अगर कोई बच्चा पलंग पर बातरूं करता हो गंदगी करता हो सारी ओशदी कर ली दवाई कर ली और या बच्चा रातरी को उठकर चिड़चिड करता हो या रोता हो रात भर महाराज उसके लिए या माता क कि इस तनों में बच्चे को पिलाने के लिए दूद ना के लिए या ब Mün forms तरणगी करता हो उसके लिए ख़ाम के समय पर प्रतम दिन में जब बगमान उत्रण्यार मकरश की अंतरगत तो शाम के समय पर मकर सक्रांती के दिन गुड़ को पानी में मिलाकर शिवजी पर लेपन कर दो उसी हाथ को बच्चे को मंदर के बाहर चेटा दो महारा तिर वो पलंग पर कभी गंदगी नहीं करेगा जिस नारी का इस तन में दूद नहीं आता हो बच्चों को पिलाने के लिए उसको भी अगर चटा दिया जाए तो इस तन में दूद आना प्रादम हो जो बच्चा रात्री को रोता हो जाग जाता हो उसको भी अगर वहाँ चटा दिया जाए तो वो काम करता है यह कल के दिन कर के देखना बाद में बता ना जरूर हो कि शुगर वाले जीव जिनकी शुगर उंची नीची हो रही हो ज्यादा सुगर की परेशानी आ रही हो और इंजेक्शन लेना पड़ रहा हो उनके लिए निवेदन है काली तिल्ली कल कल के लिए यह थास तो रहते बागी के शुगर के बता देंगे पर कल के लिए जो करना चाहिए जिनकी शुगर लेवल में नहीं आ रही है काली तिल्ली शंकर भगवान के शिवलिंग पर समर्पित कर दो और उस काली तिल्ली को जब शिवुजी पर चड़ाएं तो महाराज हाट केश्वर महादेव का नाम लेना है कौन से मह उस काली तिल्ली को चड़ा दीजिए हाट केश्वर महादेव का इसमर्ण करकर किसी को जलना चड़ाने देना है उस समय पर जवाब शंकर जी को चड़ाएं और भगवान शंकर की हाट केश्वर महादेव का इसमर्ण करकर 108 गुद्राक्ष से मनके से माला जपलो वहीं शंक हाट तिश्व नमा हादे उपाइस समड़